नमस्कार दोस्तों, remedy updates चैनल में आप सबका स्वागत है। दोस्तों आज हम आपको बताएंगे bichhu के काटने पर उसका डंक उतारने के लिए क्या क्या घरेलू उपाय किए जा सकते हैं। लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर अभी तक आपने remedy updates चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारे वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों bichhu एक बहुत ही खतरनाक कीड़ा होता है जिसके काट लेने से इंसान को बहुत ही तकलीफ होती है। अगर ये किसी को काट ले तो उसकी जान भी जा सकती है क्योंकि इसका jahar पूरे शरीर में फैल जाता है। अगर किसी को bichhu काट ले तो सबसे पहले उस डंक वाले स्थान पर कस के एक पट्टी बांध दें ताकि jahar आगे न फैल सके। दोस्तों bichhu के jahar के कई और घरेलू उपचार भी हैं उसको उतारने के, जो हम आज आपको बताने जा रहे हैं। तो दोस्तों चलिए जानते हैं वो कौन कौन से उपाय हैं जिनसे हम bichhu के jahar को ख़त्म कर सकते हैं। दोस्तों जब किसी को bichhu काट ले तो उस जगह पर पुदीना के पेस्ट बनाकर लगाना चाहिए और पुदीना का रस भी पीना चाहिए ताकि jahar जल्दी उतर जाए। दोस्तों डंक वाले स्थान पर फटकरी का पेस्ट बनाकर लगाने से भी jahar आगे नहीं फैलता। दोस्तों एक लहसुन के रस में 3 चम्मच शहद मिलाकर खाने से भी jahar का असर कम हो जाता है और आधा चम्मच नमक और 5 लहसुन की कलियों का पेस्ट डंक वाले स्थान पर लगाने से भी jahar उतर जाता है। दोस्तों सेब का पेस्ट बनाकर डंक वाले स्थान पर लगाएं और मरीज को सेब खिलाएं, इससे भी jahar जल्दी उतर जाता है। दोस्तों मूली के पेस्ट में हल्का नमक मिलाकर डंक वाले स्थान पर लगाने से और मूली खिलाने से भी jahar आगे नहीं फैलता। दोस्तों तुलसी के पत्तों का पेस्ट बनाकर उसमें थोड़ा सा नमक मिलाकर डंक वाले स्थान पर लगाने से भी jahar का असर खत्म हो जाता है। दोस्तों डंक वाले स्थान पर सरसों के बीज का पेस्ट बनाकर लगाने से भी jahar निकल जाता है। तो दोस्तों अगर आपको कभी कोई ऐसी समस्या आ जाए, भगवान न करे आपका bichhu काटे, लेकिन अगर कहीं भी ऐसी समस्या आ जाए, तीन उपायों को अपनाएं और jahar से छुटकारा पाएं। तो दोस्तों कैसा लगा आपको ये वीडियो, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें चैनल, क्योंकि चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलना। दोस्तों अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए, फिर अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।